नमस्कार दोस्तों, स्वागत है सभी का एक बार फिर से आपके अपने लर्निंग प्लेटफॉर्म ExamView क्लासेस पर। गाइस, जैसा कि आप सभी को पता है कि ExamView क्लासेस जो है वो शुरू से ही JBT के लिए जाना जाता है। JBT के कोर्सेज से ही हमने अपने यूट्यूब चैनल की शुरुआत की थी और आप ही के प्यार और सपोर्ट के चलते हम आज यहाँ तक पहुँचे हैं और अपनी ऐप तक भी आप ही के सपोर्ट और प्यार की वजह से हम बना पाए हैं। तो गाइस, बहुत से कैंडिडेट हमारे ऐसे हैं जो JBT TET तक भी क्लियर कर चुके हैं और बहुत से अभी ऐसे हैं जो JBT TET की तैयारी कर रहे हैं, बट उनके माइंड में ये डाउट आता है कि जो JBT commission है वो हिमाचल में कब तक देखने को मिल सकता है और इस बार जो JBT commission रहेगा उसमें क्या चेंजेस देखने को मिल सकते हैं, क्योंकि आप सभी को पता है कि hpssc ने जो है वो अपना पैटर्न चेंज कर दिया है और ये JBT commission भी यहाँ पर hpssc द्वारा ही लिया जाएगा, क्योंकि जो पिछली बार हुआ था 2019 में वो भी आप सभी को पता है कि hpssc द्वारा ही लिया था, जो कि उस टाइम यहाँ पर आपका 85 मार्क्स का हुआ था। बट अभी hpssc के न्यू पैटर्न के अनुसार जितने भी एग्जाम हो रहे हैं वो यहाँ पर 100 मार्क्स के देखने को मिल रहे हैं। जो आपकी 15 मार्क्स की डॉक्यूमेंट इवेल्युएशन थी वो यहाँ पर इन्होंने ख़त्म कर दिया है। तो गाइस, अब आपके माइंड में बहुत से डाउट है कि ये कमीशन कब तक देखने को मिल सकता है। तो गाइस, सबसे पहले फर्स्ट ऑफ ऑल कि ये कमीशन कब तक आएगा। देखो गाइस, सीरियसली मेरे को खुद नहीं पता है कि जो इस बार JBT commission है वो यहाँ पर कब तक देखने को मिल सकता है, बट फिर भी एक्सपेक्टेड यही है कि इलेक्शन से पहले यहाँ पर शायद कुछ अपडेट देखने को मिल जाए। अभी आप सभी को पता है कि सुप्रीम कोर्ट में JBT वर्सेज बीएड का यहाँ पर केस चला हुआ है। अगर उसका रिजल्ट जो है वो जल्दी से जल्दी देखने को मिल जाता है तो मान के चलिए कि हिमाचल में भी JBT का जो कमीशन है वो भी देखने को मिल जाएगा। तो अभी कुछ भी नहीं कह सकते इसके बारे में कि ये जो JBT BEd case है इसका क्या डिसीजन रहता है। जो भी डिसीजन रहे गाइस, देखो मेहनत तो आपको करनी ही पड़ेगी, बेशक JBT वालों के लिए ही रहे या बीएड वालों के लिए रहे। बीएड वाले आ जाएंगे तो हाँ कंपटीशन ज़्यादा हो जाएगा, मेहनत ज़्यादा करनी पड़ेगी। बट गाइज मेरे ख्याल से तैयारी करने का यही टाइम जो है वो सबसे बेस्ट टाइम है, क्योंकि देखो लास्ट के 2-3 महीनों में तो सारे तैयारी करेंगे। मैक्सिमम गाइज 90% जो स्टूडेंट है वो यहाँ पर लास्ट के 2 या 3 मंथ में तैयारी करेंगे। बट गाइज आपको अगर सीट चाहिए, आपने सोचा ही है कि JBT commission जो है वो किसी भी हाल में आपको क्रैक करना है, तो आपको अभी से यहाँ पर अपनी तैयारी शुरू करनी पड़ेगी। तो गाइज देखो पिछली बार क्या पैटर्न क्या रहा था, तो सिलेबस आप सभी को पता है कि पिछली बार जो था वो आपका यहाँ पर जीके और सीडीपी, जीके सीडीपी जो है वो यहाँ पर कुल मिला के आपका 100 से ज़्यादा क्वेश्चन थे। सीडीपी में आपकी चाइल्ड साइको और साथ ही पैडागोजी या एजुकेशन कमीशन या टीचिंग एप्टीट्यूड वगैरह सब कुछ यहाँ पर इंक्लूड कर दिया जाता है। तो देखो गाइज इन दो सेक्शन से इंडियन जीके हो गया आपका, HP जीके हो गया और साथ ही में सीडीपी, इसमें आपको 100 प्लस क्वेश्चन यहाँ पर देखने को मिल, मिले थे पिछली बार। और इस बार आप मान के चलिए कि इन तीनों सेक्शन में से आपको 120 प्लस क्वेश्चन यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। तो मान के चलो 100 में से 60 मार्क्स तो आपका इन्हीं दो सेक्शन से रहने वाला है, जीके और सीडीपी। गाइस बोलने को ये दो सेक्शन है बट काफ़ी लेंथी है। इसकी तैयारी किस तरह से करनी है ये भी मैं आपको आगे बताऊंगा। चेंजेस क्या है तो गाइस मैंने आप सभी को अभी बताया कि चेंजेस इस बार आपको देखने को मिल सकते हैं।
जो एग्ज़ाम आपका 170 क्वेश्चन का होता था वो इस बार आपको 200 क्वेश्चन के साथ देखने को मिल सकता है। best books कौन सी रहने वाली है गाइस, ये हम वीडियो में आगे देखते हैं। अब बात करते हैं कि स्कोरिंग सब्जेक्ट या TOPICS यहाँ पर कौन से रहने वाले हैं। तो गाइस मैंने आपको अभी बता दिया कि जो स्कोरिंग सब्जेक्ट है उसमें सबसे पहले तो आपका हो गया H P G K. H P G K तो आई होप आप सभी का अच्छा होगा। अगर आप हिमाचल से हो तो किसी और एग्ज़ाम की तैयारी भी कर रहे हो तो एच पी जी के तो मैक्सिमम स्टूडेंट का यहाँ पर स्ट्रॉन्ग ही रहता है। दूसरा जो गाइस सबसे ज़्यादा वेटेज जिसकी रहती है वो रहता है आपका इंडियन जीके। इंडियन जीके में आपको यहाँ पर कौन-कौन से सेक्शन देखने को मिल जाएंगे, तो आपको यहाँ पर हिस्ट्री, पिछली बार जो है वो आपकी मेडिवल यानी मध्यकालीन हिस्ट्री को छोड़ के जो एनिशेंट और मॉडर्न हिस्ट्री वहाँ से क्वेश्चन देखने को मिले थे। एनिशेंट और मॉडर्न हिस्ट्री से आपको यहाँ पर क्वेश्चन देखने को मिले थे। इसके अलावा पॉलिटी और जियोग्राफी और साथ ही में आपकी यहाँ पर स्टैटिक जीके और पाँच से छः क्वेश्चन यहाँ पर आपको करंट अफेयर के भी देखने को मिले थे। और इसके अलावा जो मोस्ट स्कोरिंग सब्जेक्ट या टॉपिक है वो आपका यहाँ पर सीडीपी रहने वाला है। पिछली बार 35 क्वेश्चन देखने को मिले थे, इस बार आप मान के चलिए कि यहाँ पर 40 प्लस क्वेश्चन जो है वो इस सेक्शन से देखने को मिल जाएंगे। तो गाइज़ अभी जो है अगर आप कंप्लीट तैयारी नहीं करना चाहते, इंग्लिश मैथ हिंदी को आप चाहो तो अभी छोड़ सकते हैं, बट मैं आपको ये रिकमेंड करूँगा कि H P G K, Indian G K और सी डी पी इन तीन सेक्शन की तैयारी जो है वो आप अभी से शुरू कर दीजिए अगर आपको JBT COMMISSION जो है वो किसी भी हाल में क्वालिफाई करना है। गाइस अगर बीएड वाले आगे तो मैंने पहले बताया कि इसमें कंपटीशन ज़्यादा देखने को मिलेगा, बट अगर JBT वाले रहे तो हालांकि कंपटीशन तो कम रहेगा, बट फिर भी गाइज आपको अपनी तरफ से हंड्रेड परसेंट देना है। अब देखो गाइज बुक्स की बात करो तो देखो अगर मैं बुक्स की बात करूं तो जीके के लिए, इंडियन जीके के लिए आप यहां पर लूसेंट या जो अरिहंत की बुक आती है उसे ले सकते हैं, लूसेंट या अरिहंत। देखो गाइस लूसेंट इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि अभी आपके पास काफ़ी टाइम है तो आप उसे आराम से भी कर सकते हो। लूसेंट या एक अरिहंत की बुक आती है जीके की, आप उसे भी पढ़ सकते हो। वहीं से आपका ये जितना भी पोर्शन है इंडियन जीके का, हिस्ट्री, पॉलिटी और साथ ही में जियोग्राफी, स्टैटिक जीके वगैरह वो सब यहाँ से कवर हो जाएगा। और अगर बात करें सीडीपी के लिए तो गाइस देखो सीडीपी के लिए एक लेट्स लर्न करके हिमांशी मैम है, उनकी बुक्स आती है, आप उसे भी फॉलो कर सकते हैं। यहाँ एक रोहित सर करके है, अध्ययन मंत्र, अध्ययन मंत्रा रोहित सर करके आप सर्च करेंगे यूट्यूब पे तो आपको देखने को मिल जाएगी। तो उनकी बाइलिंगुअल बुक आती है, हिंदी इंग्लिश दोनों मीडियम में रहती है। आप सभी को पता है कि सीडीपी जो है वो उसमें कुछ ऐसी टर्म होती है जो कि आपको इंग्लिश में समझ नहीं आती है तो आप हिंदी में समझ सकते हो, और अगर हिंदी में कुछ आपको टफ लगता है तो आप उसे इंग्लिश में भी समझ सकते हो। ये बुक्स किस तरह से है तो आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे होगे, इस तरह से आपको ये बुक्स देखने को मिल जाएगी। शायद थ्री हंड्रेड या फोर हंड्रेड के समथिंग है, आप देख लीजिए अभी कितने की मिल रही है, तो आप इस बुक को यहाँ पर फॉलो कर सकते हैं। और अगर बात करें कि एच पी जी के के लिए आपको यहाँ पर कौन सी बुक फॉलो करनी है तो गाइस देखो एच पी जी के अगर आपने पहले पढ़ा हुआ है थोड़ा बहुत तो मैं आपको यही रिकमेंड करूँगा कि अभी hpssc के जितने भी प्रीवियस ईयर एग्जाम हो रहे हैं उसमें जितना भी एच पी जी के आया हुआ है आप उसे पढ़िए। और अगर आपको बेसिक से पढ़ना है तो आप जो दर्पण की बुक आती है उसे उसे भी यहाँ पर फॉलो कर सकते हैं। गाइज अगर बात करें हम मैथ के लिए कि मैथ के लिए कौन सी बुक फॉलो करें तो देखो मैथ के लिए आपको वैसे अभी तैयारी करने की ज़रूरत नहीं है, अगर आप नहीं करना चाहते तो स्किप कर सकते हो, बट हाँ अगर फिर भी आप चाहते हो तो मैथ के लिए आप एक बुक आती है अरिहंत की अर्थमेटिक करके, क्वांटिटिव ऑब्जेक्टिव अर्थमेटिक करके कुछ इस तरह की बुक है, आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे होगे, आप इसे ले सकते हैं। और अगर बात करो हिंदी के लिए, तो हिंदी के लिए आप या तो जो व्याकरण रहता है टेंथ तक का उसे फॉलो कीजिए, या फिर आप इसके लिए भी लूसेंट की बुक यहाँ पर ले सकते हैं। और अगर बात करें कि इंग्लिश की तैयारी कहाँ से करें, तो गाइज़ इंग्लिश के लिए मैं आपको रिकमेंड करूँगा जो नीतू मैम की बुक आती है केडी कैंपस की, part one, part one volume one करके, उसे भी आप ले सकते हैं, जो कि आपको अपनी स्क्रीन पर दिख रही होगी। तो ये सारी बुकें जो है वो दोस्तों आप ले सकते हैं। इंग्लिश के लिए नीतू मैम की वॉल्यूम वन, हिंदी के लिए लूसेंट या व्याकरण भी फॉलो कर सकते हो। मैथ के लिए आप अरिहंत की बुक ले लीजिए, या आप चाहो तो अभी मैथ हिंदी इंग्लिश को छोड़ सकते हैं। एच पी जी के के लिए आप हिमाचल दर्पण लीजिए अगर आप फर्स्ट टाइम एच पी जी के की तैयारी कर रहे हैं। बट अगर आपके एच पी जी के के कॉन्सेप्ट ठीक है तो फिर आप hpssc या hptet के जितने भी प्रीवियस ईयर पेपर है उन्हें एक बार अच्छे से देख लीजिए, उसमें जितना भी एच पी जी के का पोर्शन रहता है उसे आप एक बार रिवाइज़ कर लीजिए। और इसके अलावा मैंने आपको बता ही दिया कि जो इंडियन जी के है वो कहाँ से तैयार करना है, तो उसके लिए आप लूसेंट ले सकते हैं। बट हाँ, अगर आप शॉर्ट में पढ़ना चाहते हो, आपने पहले जो है वो इसके बेसिक कॉन्सेप्ट पढ़े हैं या आप कहीं और से पढ़ रहे हो वीडियो लेक्चर के थ्रू, तो आप यहाँ पर अरिहंत की बुक को फॉलो कर सकते हैं। तो गाइस ये तो हो गया बुक्स वगैरह जो भी है। अब बात करते हैं कि examview से अगर आप अपने JBT COMMISSION की तैयारी करना चाहते हो तो examview यहाँ पर इस बार आपकी किस तरह से यहाँ पर हेल्प करने वाला है। तो गाइस सबसे पहले तो मैं बता दूँ कि ऑब्वियस सी बात है कि आ, मैं यहाँ पर जो भी आपको बताऊंगा वो सारी चीज़ें पेड रहेगी, तो आप चाहे तो वीडियो को यहाँ से स्किप कर सकते हैं। तो गाइस देखो, अभी अगर आप चाहो तो कंप्लीट बैच भी ले सकते हो, और आप चाहो तो जो मैंने आपको बताया H P G K, Indian G K, C D P, ये तीन चीज़ें भी ले सकते हो। तो गाइस देखो अभी क्या क्या है, जो हमारी हिस्ट्री है वो यहाँ पर आपकी 80% कंप्लीट हो चुकी है, 80% कंप्लीट हो चुकी है, यानी कि जितनी भी क्लासेस अभी लाइव हो चुकी है, थर्टी प्लस क्लासेस होगी, वो आपको रिकॉर्डेड देखने को मिल जाएगी। पॉलिटी जो है वो यहाँ पर हमारी 90% कंप्लीट हो चुकी है। 90% मीन्स कि बेसिक सिलेबस हमने कंप्लीट करवा दिया है, अब सिर्फ उसमें यहाँ पर आपके लिए प्रैक्टिस ही बचती है। अगर बात करें जियोग्राफी की, तो जियोग्राफी भी यहाँ पर हमने 50% से ऊपर कवर कर दिया है, आप चाहो तो उनकी रिकॉर्डिंग भी देख सकते हो। और बात करें हम जो आपका जनरल साइंस का पोर्शन रहता है, तो अभी ये पोर्शन ज़्यादा नहीं हुआ है, ये जो है वो आपको यहाँ पर कम्प्लीटली लाइव मिलने वाला है। और ये जितना मैंने अभी की बात कर रहा हूँ गाइस, जुलाई की, जुलाई के बाद अगस्त में या सितंबर में जैसे ही कोई नोटिफिकेशन देखने को मिलती है तो ये सारी चीज़ें हम दोबारा से कर देंगे। बट फिर भी जीके में मेरे ख्याल से आपको लाइव क्लास लगाने की इतनी ज़रूरत नहीं है, आप रिकॉर्डिंग से भी काम चला सकते हो। और साथ ही में आपको पीडीएफ वर्कशीट, साथ ही में टॉपिक वाइज टेस्ट वगैरह सब कुछ मिलता है, तो ज़रूरी नहीं है कि आपको लाइव क्लासेज ही अटेंड करनी है। इसके अलावा अगर आप चाहो तो हमारा जो कंप्लीट बैच है वो भी ज्वाइन कर सकते हो, जिसमें Hindi, math, math Hindi reasoning, sorry reasoning तो इसमें नहीं आती, सीडीपी का भी यहाँ पर हमारा सिलेबस कंप्लीट हो चुका है, बट उसकी प्रैक्टिस जो है वो हम इसमें आपको करवा देंगे। आप लाइव वाला करते ज्वाइन तब भी, और अगर आप रिकॉर्डेड ज्वाइन करते हो तो भी आपको ये चीज़ें यहाँ पर देखने को मिल जाएंगी। इसके अलावा मॉक टेस्ट वगैरह जो है वो भी आपको इसी में देखने को मिल जाएंगे, जो कि आपके लिए बिल्कुल यहाँ पर फ्री रहने वाले हैं। और साथ ही में जितने भी पीडीएफ नोट्स, वर्कशीट वगैरह वो सब आपको इसी में साथ ही में देखने को मिल जाएगा। तो guys I hope JBT commission से लेकर आपके माइंड में जो भी डाउट था कि इसकी तैयारी कब करनी चाहिए, कैसे करनी चाहिए, तो मैंने अपनी तरफ से आपके माइंड के सारे डाउट क्लियर करने की कोशिश की है। बट फिर भी अगर आपके माइंड में कुछ डाउट रहता है तो आप कमेंट बॉक्स में टाइप करके बता दीजिए, हम जल्द से जल्द आपको रिस्पॉन्स करने की कोशिश करेंगे। तो आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद, जय हिंद, जय हिमाचल।
कोई भी सपना साकार करने के लिए सबसे जरूरी है सही कोच का होना। चुनिए examview को और करें अपने hptet HP exams का सपना साकार। Download the app now.